तो आप सभी का एक नए वीडियो के साथ स्वागत करता हूं। तो हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं O B thirty seven update के बाद जो नए सेटिंग्स देखने को मिल रही है दोस्तों, वो चीज़ मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं। जी हाँ, आपको यहां पर जितने भी न्यू सेटिंग्स वगैरह देखने को मिल रहे हैं, आपके लिए सबसे बेस्ट सेटिंग कौन सा होगा वो सब कुछ मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। कौन सा सेटिंग आपको नया नया देखने को मिल रहा है वो चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ दोस्तों। ओके, तो don't worry guys, video को पूरा देखना, अगर नहीं देखा है तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देख लेना। और आपको पता होगा ना, चैनल पर नहीं होंगे तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार भाई का चैनल है सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। तो मैं आपको सबसे पहले तो बता दूंगा जो यहाँ पर आप सभी को सबसे पहले न्यू सेटिंग्स देखने को मिलने वाली है, मैं आपको यहाँ पर लेके चलता हूँ शूटिंग वाले ऑप्शन के अंदर और इधर मैं फ्री फायर में लेके चलता हूँ। ओके, आपको दोनों का सेटिंग में सबसे पहले तो मिला देता हूँ। आप लोग यहाँ पर कंट्रोल में देखो सेटिंग शूटिंग के अंदर आपको तीन सेटिंग्स देखने को मिल रहा है, सेम टू सेम यहाँ पर भी आपको तीन सेटिंग्स देखने को मिल रहा है। बट यहाँ पर असिस्टेंस के नीचे यहाँ पर तीसरे नंबर पर आपको रिलोडर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिला है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो। जी हाँ, ये वाला जो आप सेटिंग देख रहे हो ना, तीसरे नंबर पर रिलोडर सेटिंग, जो कि आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ, जैसे कि आप देख सकते हो असिस्टेंस में आपको तीसरे नंबर पर रिलोडर सेटिंग का जो ऑप्शन है वो देखने को नहीं मिलता। तो वो आखिर रिलोडर सेटिंग है क्या, वो चीज़ चलिए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ दोस्तों। यहाँ पर तीसरे नंबर पर जो रिलोडर सेटिंग है, आखिर ये काम कैसे करता है वो चीज़ चलिए मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ गाइस। ओके, तो यहाँ पर मैं ट्रेनिंग लगाने की कोशिश करता हूँ और ट्रेनिंग लग गया फाइनली, देख सकते हो गाइस। ओके, और यार सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर नहीं किया होगा तो। आपको मैं सबसे पहले बता दे रहा हूँ आखिर ओ बी थर्टी सेवन के बाद जो भी चेंजेस देखने को मिला है उसका सेटिंग्स मैं आपको बता दे रहा हूँ गाइस। ओके, तो यहाँ पर चलिए मैं कोई भी सभी गन स्किन को मैं यहाँ पर ले लेता हूँ। ओके ना, तो यहाँ पर मैं कोई ले लिया, यहाँ पर चलो ये वाला नया वाला जो गन आया है इसी वाले गन को मैं ले लेता हूँ। ओके, इस वाले गन को लेने के बाद मैं यहाँ पर चला आया। यहाँ पर आने के बाद मैं सीधा से यहाँ पर एक गोली फायर करता हूँ। ओके, यहाँ पर मैं एक गोली फायर करूँगा, देख सकते हो मैंने एक गोली फायर किया। और यहाँ पर जो आप बीच में डॉट देख रहे हो ना, आप यहाँ पर एम पर फोकस करना दोस्तों। जी हाँ, आप लोग यहाँ पर एम पर फोकस करना। और मैं यहाँ पर रिलोड कर रहा हूँ दोस्तों। ओके, इस वाले गन को मैं रिलोड कर रहा हूँ। जैसे मैं एक गोली चलाता हूँ और इस वाले गन को मैं रिलोड करता हूँ तो आप लोग देखो यहाँ पर रिलोडिंग वाला जो ऑप्शन है आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, बीच में एक ऑप्शन देखने को मिलता है। ओके, फिर से मैं यही वाला सेलेक्ट करता हूँ और फिर से मैं ये चीज़ करता हूँ तो रिलोडिंग टाइप का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अब मैं आपको इसको प्रूफ के साथ दिखाता हूँ गाइस। सेटिंग वाले ऑप्शन में जाके इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। ओके, रिलोडर सेटिंग को मैं यहाँ पर जाकर ऑफ कर दिया। अब मैं यहाँ पर एक गोली मारा और यहाँ पर मैं रिलोड करता हूँ। ओके ना, तो रिलोड किया तो यहाँ पर कोई भी यहाँ पर एनिमेशन देखने को नहीं मिला दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। ओके, तो मतलब आप लोगों को सबसे पहले तो ये चीज़ पता चल गया रिलोडर सेटिंग का काम क्या है। जब भी आप अपने गन को रिलोड करोगे तो वहाँ पर कुछ एनिमेशन देखने को मिलेगा। चलिए मैं दोबारा से इसे ऑन कर देता हूँ। ऑन करने के बाद यहाँ पर मैं रिलोड करता हूँ तो सॉरी, रिलोड करता हूँ तो देख सकते हो यहाँ पर एक एनिमेशन देखने को मिल रहा है। ओके, तो यही एनिमेशन को हम लोग रिलोडर सेटिंग बोलते हैं दोस्तों, ओके ना। तो ये हमारा सबसे पहला सेटिंग हो गया। बाकी यहाँ पर देख लो free look, parachute, sprint drive और ऑटो गन स्विच, ये सब पहले से हम लोगों को देखने को मिलता है गाइस, जैसे कि सबको पता है। और यहाँ पर और भी चलते हैं, grenade slot, gloo wall, smart slow, ये सब हम लोगों को पहले से देखने को मिलता है। ऑटो पैराशूट, रन मोड और व्हीकल्स कंट्रोल, ये सारे पहले से देखने को मिलता है। नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन में यहाँ पर ये चीज़ सारे कुछ पहले से देखने को मिलता है। बट यहाँ पर विजुअल्स वाले ऑप्शन में आते हैं तो यहाँ पर आपको क्रॉस हेयर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। जी हाँ, क्रॉस हेयर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। बट यहाँ पर मैं आता हूँ, यहाँ पर एकदम से नीचे ऑप्शन चलते हैं। विजुअल्स वाले ऑप्शन में आपको क्रॉस हेयर का ऑप्शन नहीं दिया गया है, बट after update के बाद आपको ये सेटिंग देखने को मिलने वाला है। जैसे जी हाँ, after update के बाद आपको ये क्रॉस हेयर जो सेटिंग देखने को मिल रहा है ना, ये वाला सेटिंग आपको अपडेट के बाद देखने को मिल जाएगा। ओके, तो ये क्रॉस हेयर सेटिंग क्या है वो चीज़ चलिए मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। तो सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पर जो आप लोग देख सकते हो गाइज, यहाँ पर आप लोग एम पर फोकस करो। जी हाँ, आप लोग यहाँ पर जो एम देख रहे हो ना, मेरा गोली का एम देख रहे हो, या फिर बोल सकते हो ऐसे भी मतलब बिना गोली का भी रहूँगा, तो यहाँ पर आप लोग एम देखो दोस्तों। जी हाँ, आप लोग बीच में एम देखना, कुछ डॉट टाइप का आपको एम देखने को मिल रहा है। जी हाँ, आप लोग बीच में देखो डॉट टाइप का आपको एम देखने को मिल रहा है ना, बट वहीं पर मैं इधर आता हूँ और यहाँ पर मैं चलता हूँ और यहाँ पर क्रॉस हेयर जो सेटिंग मैं न्यू करके रखा हूँ उसको मैं क्लासिक में कर देता हूँ। ओके, जैसे ही मैं क्लासिक में करूँगा तो आप लोग देखो गाइस, यहाँ पर पहले डॉट था, अब यहाँ पर कुछ राउंड टाइप का देखने को मिल चुका है। आप लोग खुद भी यहाँ पर देख लो, यहाँ पर देखो, यहाँ पे, यहाँ पर देखो गाइस कुछ अलग से देखने को मिला। अभी मैं यहाँ पर क्लासिक करके रखा हूँ, ओके ना, अभी मैं यहाँ पर क्लासिक करके रखा हूँ। वापस से मैं चलता हूँ वहीं पे और वापस से मैं न्यू यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, क्रॉस हेयर सेटिंग को मैं क्या करता हूँ, न्यू सेलेक्ट कर लेता हूँ। न्यू जैसे ही सेलेक्ट किया तो आप लोग यहाँ पर देखो गए डॉट बन के दोबारा से आ चुका। ओके, तो मतलब ये दोनों सेटिंग का काम क्या है वो चीज़ आप सभी को पता चल गया, जो कि after update के बाद ये दोनों सेटिंग्स देखने को मिल जाएगा इन गेम के अंदर दोस्तों, वो चीज़ मैं आपको बता दूँ। ओके, तो ये दो सेटिंग्स बस आपको नए नए देखने को मिलने वाले हैं। बाकी गेम जैसे ही अपडेट हो जाता है मैं आपको सबसे पहले वीडियो बना कर दे दूंगा और क्या क्या चेंजेस वगैरह देखने को मिला है, क्या करना पड़ेगा आप सभी को सब बना कर दे दूंगा। ओके, तब तक के लिए चैनल पर नए होंगे यार तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ भाई का चैनल कर देना सब्सक्राइब। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, टाटा, टेक कर दोस्तों, धन्यवाद।